Hey guys, welcome back to my channel. यह है लेक्चर 16 और इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट द मॉडल. इस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था अबाउट द स्कीमा और आप देख सकते हैं कि ये वही कोड है, सेम फाइल है, सेम फाइल में हम कोड करने वाले हैं मॉडल का भी। ओके, और यहाँ पर हमने एक फंक्शन क्रिएट किया हुआ है कनेक्शन नाम का, इसमें हमने कनेक्शन किया हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये यहाँ पर हमने स्कीमा को क्रिएट किया था। ओके, ये पूरा स्कीमा को क्रिएट किया था और यहाँ पर हमने डॉक्यूमेंट के शेप को डिफाइन किया था कि वहाँ पर किस तरह का डेटा होना चाहिए। ओके, जैसे कि नेम है उसका टाइप स्ट्रिंग होना चाहिए, रोल नंबर का जो टाइप है वो नंबर होना चाहिए। ओके, एंड स्टूडेंट एक्टिव है कि नहीं है उसके लिए हमने यहाँ पर बुलियन टाइप यूज़ किया है कि अगर एक्टिव है तो वो ट्रू कर देगा, अगर एक्टिव नहीं है तो वो फॉल्स कर देगा। ओके, ठीक है, यहाँ पर हमने डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी यूज़ की थी। ये पूरा मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में पढ़ाया था कि स्कीमा क्या होता है और वो कैसे काम करता है। तो वैसे अब बात करते हैं मॉडल की। अब देख लेते हैं कि थोड़ा मॉडल की थोड़ी जो होती है वो देख लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट है आप देख सकते हैं। बेसिकली एक जो mongoose model होता है वो एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है जिसके थ्रू हम डेटाबेस के कलेक्शन के डेटा को क्रिएट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं एंड डेटा को क्यूरी कर सकते हैं। क्यूरी करने से मतलब होता है कि MongoDB कंपास टूल के अंदर अगर हमें किसी डेटा को फाइंड करना है तो वहाँ पर हम सिर्फ क्यूरी दे सकते हैं कि भाई ये नाम है और इसकी ये वैल्यू है, उस वैल्यू से रिलेटेड ही डॉक्यूमेंट आपके सामने आ जाएगा। ओके, ठीक है। सेकंड पॉइंट है यहाँ पर mongoose model connect node JS to MongoDB. हाँ सही है, mongoose model का यूज़ करके node.js को हम connect करते हैं MongoDB से। Okay, and mongoose model schema का यूज़ करता है node.js को connect करने के लिए MongoDB से। फोर्थ पॉइंट है यहाँ पर गाइस, mongoose model फंक्शन का यूज़ करके हम किसी भी एक पर्टिकुलर डेटाबेस के अंदर एक कलेक्शन को क्रिएट कर सकते हैं और ये जो कलेक्शन होता है इसका जो नाम होगा वो हम देंगे सिंगुलर फॉर्म में, यानी कि जैसे डिटेल, स्टूडेंट। mongoose model क्या करेगा उसको प्लुरल फॉर्मेट में चेंज कर देगा, डिटेल का डिटेल्स कर देगा एंड स्टूडेंट का स्टूडेंट्स कर देगा, इस तरीके से। तो अब इस पूरी थ्योरी को हम कोड के थ्रू देखते हैं। ओके, तो चलते हैं वी एस कोड में। वी एस कोड में आने के बाद देन गाइस जहाँ पर हमने स्कीमा को डिस्क्राइब किया था कोड के अंदर, स्कीमा को डिफाइन किया था, एक डॉक्यूमेंट की शेप को हमने यहाँ पर डिफाइन किया था, जस्ट उसी के नीचे यहाँ पर हम mongoose model का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैं कमेंट दे देता हूँ मॉडल, ठीक है। देन उसके बाद मैं यहाँ पर mongoose model फंक्शन का यूज़ करूँगा, तो कॉस्ट कीवर्ड का यूज़ करूँगा एंड जो भी मैं कलेक्शन क्रिएट करने वाला हूँ अपने एक पर्टिकुलर डेटाबेस के अंदर, मैं इस वेरिएबल का नाम वही सेम रखने वाला हूँ, ठीक है। जैसे मेरा एक डेटाबेस है कॉलेज नाम का, उसके अंदर मैं एक और कलेक्शन ऐड करने वाला हूँ जिसका नाम मैं रखूँगा डिटेल। यहाँ पर आपको वेरिएबल का जो फर्स्ट वर्ड है वो कैपिटल रखना है, ठीक है।
डिटेल। देन उसके बाद न्यू कीवर्ड का यूज़ करेंगे एंड then mongoose का एंड डॉट का यूज़ करके मैं यहाँ पर कॉल कर लूँगा मॉडल फंक्शन को। अब इस मॉडल फंक्शन के अंदर हमें पास करना है जो भी हम कलेक्शन क्रिएट कर रहे हैं उसका नाम, और वो आपको सिंगुलर फॉर्म में पास करना है with in the double quotes और द सिंगल कोट्स। तो मैं यहाँ पर डिटेल नाम की एक कलेक्शन क्रिएट करूँगा और ये ऑटोमेटिकली mongoose model फंक्शन इसको क्या कर देगा, प्लूरल फॉर्म में चेंज कर देगा, डिटेल को डिटेल्स कर देगा, इसमें एस ऐड कर देगा ऑटोमेटिकली। ओके, ठीक है, कॉमे के थ्रू सेपरेट करेंगे। देन उसके बाद मुझे यहाँ पर यूज़ करना है क्या, स्कीमा का, क्योंकि देखो यहाँ पर जो हमारा सेकंड पॉइंट था, सॉरी यहाँ पर जो हमारा थर्ड पॉइंट है वो क्या है, it use schema to connect node JS with MongoDB, यानी कि ये क्या करता है, स्कीमा का यूज़ करता है node.js को कनेक्ट करने के लिए MongoDB के साथ। ओके, जो ऑफिशियल वेबसाइट है mongoose की उस पर भी देख लेते हैं कि यहाँ पर जो मॉडल को किस तरीके से क्रिएट किया जाता है उसके बारे में क्या दिया हुआ है। रीड द डॉक्स पर जाएंगे, देन उसके बाद स्कीमा, और यहाँ पर है ये क्रिएटिंग मॉडल। ओके, तो इन्होंने क्या थ्योरी दी है वो भी चेक कर लेते हैं एक बार। To use our schema definition we need to convert our blog schema into a model we can work with. To do so we pass it into mongoose dot model. Mongoose dot model जो फंक्शन है उसमें हमें मॉडल का नाम पास करना है, यानी कि वही कलेक्शन का, एंड स्कीमा का नाम पास करना है। ओके, ठीक है। तो गाइस जो स्कीमा है वो किस नाम से हमने क्रिएट किया था, स्टूडेंट स्कीमा के नाम से क्रिएट किया था। मैं इसको यहाँ से कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद मैं इसको यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। ओके, ठीक है। देन उसके बाद में यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो कलेक्शन तो हमारी क्रिएट हो चुकी है डिटेल नाम से। जैसे ही MongoDB के साथ ही कनेक्ट होगा तो कलेक्शन हमारी क्रिएट हो जाएगी डेटाबेस के अंदर। अब इस कलेक्शन के अंदर हमें क्या करना है, डेटा को ऐड करना है। ओके, तो यहाँ पर मैं एक कमेंट दे देता हूँ, add data in collection by using schema and model. ठीक है, मॉडल का ही हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं और स्कीमा में हमने जो डॉक्यूमेंट है हमारी उसकी शेप को हमने डिफाइन किया है कि इस इस तरह का डेटा यहाँ पर ऐड होना चाहिए। ओके, ठीक है। एंड कोस्ट कीवर्ड का यूज़ करके मैं यहाँ पर एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा जिसका नाम मैं रखूँगा डेटा, एंड न्यू कीवर्ड का यूज़ करके अब जिस कलेक्शन में मुझे डेटा को ऐड करना है मुझे उस कलेक्शन को यहाँ पर लेना होगा। ठीक है, उस कलेक्शन का मुझे यहाँ पर यूज़ करना होगा। तो हमें किस कलेक्शन के अंदर डेटा को ऐड करना है, डिटेल। ठीक है, यहाँ पर ये जो आप देख सकते हैं ये डिटेल, डिटेल नाम की कलेक्शन यहाँ पर हम क्रिएट करेंगे, तो इसमें हमें डेटा को ऐड करना है। तो अब ये पूरी की पूरी वैल्यू जो है वो किसके इक्वल है, वो इस डिटेल वेरिएबल के इक्वल है, यानी कि मुझे क्या करना पड़ेगा, इस डिटेल वेरिएबल को यूज़ करना पड़ेगा। ओके, तो गाइस डिटेल, ओके, इस डिटेल के अंदर हम यूज़ करेंगे कर्ली ब्रेसेस का, और जो भी हमने डॉक्यूमेंट की शेप डिफाइन करी है स्कीमा के अंदर उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर डेटा की वैल्यू को पास करेंगे। तो मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी कर लेता हूँ। ओके, ये जो पूरी शेप डिफाइन की थी इसी को मैं कॉपी कर लूँगा, और कॉपी करने के बाद मैं इसको यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, अब नेम को हमें देना है स्ट्रिंग फॉर्म में, तो कुछ भी नाम ले लेंगे, जैसे मैं ले लेता हूँ Ram, and roll number number form में तो वन टू थ्री फोर। क्लास भी स्ट्रिंग फॉर्म में लेनी है तो एम बी बी एस में भेज देते हैं, और ये बंदा एक्टिव है कि नहीं है तो एक्टिव दिखा देते हैं ट्रू। ओके, ठीक है। अब, अब मैंने आपको बताया था कि जो स्कीमा के अंदर हम डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी लेते हैं, स्कीमा और मॉडल का यूज़ करके हम किसी भी डेटा की वैल्यू को डिफ़ॉल्ट डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन विदाउट schema and model के हम डेटा की वैल्यू को डिफ़ॉल्ट डिफाइन नहीं कर सकते। अब हमने यहाँ पर डेट जो है उसकी वैल्यू क्या ली है, डिफ़ॉल्ट ली है, तो मुझे इसकी वैल्यू को डिस्क्राइब करने की कोई भी यहाँ पर आवश्यकता नहीं है मॉडल के अंदर, तो इसलिए मैं इसको यहाँ से क्या कर देता हूँ, हटा देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमने कहा था कि स्कीमा के थ्रू हम डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी दे सकते हैं, वो यहाँ पर प्रूफ हो रहा है। ओके, अब बात करते हैं डेटा को सेव करने की। ठीक है, तो डेटा कैसे सेव होगा, कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज़ करके मैं एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा रिजल्ट नाम का। मुझे डेटा को सेव करना है, तो डेटा मैंने कहाँ पर डिफाइन किया है, इस वेरिएबल के अंदर, तो यहाँ पर यूज़ करूँगा मैं डेटा डॉट, देन उसके बाद सेव करने के लिए मैं यहाँ पर सेव मेथड को कॉल करूँगा। ठीक है, और गाइस ये एक प्रोमिस क्रिएट हो चुकी है। ठीक है, तो मुझे यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा वेट का। अगर मैं वेट का नहीं यूज़ करूँगा तो ये पेंडिंग चली जाएगी। ओके, और मुझे कंसोल में कोई भी आउटपुट नहीं मिलेगा। डेटाबेस में तो डेटा ऐड हो जाएगा ये पूरा का पूरा, लेकिन मुझे कंसोल के अंदर कोई भी आउटपुट देखने को नहीं मिलेगा। अब मैं चाहता हूँ कि जो भी डेटा ऐड हो रहा है डेटाबेस में, डिटेल नाम की कलेक्शन के अंदर जो भी डेटा ऐड हो रहा है वो मुझे कंसोल में भी दिखाई दे। तो मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा कंसोल का डॉट लॉग और यहाँ पर पास कर दूँगा रिजल्ट वेरिएबल को। ठीक है, आई थिंक आपकी समझ में आ गया होगा कि मैंने क्या किया है। देन उसके बाद इसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, डेटाबेस से कनेक्ट करना है डेटाबेस को। तो देखिए यहाँ पर हमने कलेक्शन को तो क्रिएट कर दिया है, लेकिन हम mongoose के अंदर डायरेक्टली डेटाबेस को भी क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर देखो, पहले मैं क्या करता हूँ, मैं ओपन कर लेता हूँ MongoDB कंपास टूल को, वरना आपकी समझ नहीं आएगा कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ।
ठीक है, अभी मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। ठीक है, कनेक्ट कर दिया मैंने। डेटाबेस देख लेते हैं कि हमारे पास कितने डेटाबेस है। आप देख सकते हैं कि हमारे पास एडमिन है, कॉलेज है, कॉन्फ़िगरेशन है, लोकल है, टेस्ट है। जब तो हम इन्हीं में से किसी एक डेटा को टारगेट कर सकते हैं। अगर मुझे इन्हीं में से किसी भी डेटा को टारगेट करना है तो मुझे उसका नाम यहाँ पर पास करना पड़ेगा एज it. ठीक है, जैसे कॉलेज था तो यहाँ पर मैं कॉलेज पास कर दूँगा। और कॉलेज के अंदर आप देखो कि यहाँ पर सिर्फ एक कलेक्शन है स्टूडेंट नाम की। तो जब डेटाबेस कनेक्ट होगा, होगा क्या, डिटेल नाम की एक कलेक्शन ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगी। ये किसके थ्रू हो रहा है, ये mongoose model फंक्शन के थ्रू हो रहा है। यहाँ पर ऑल, यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक कलेक्शन क्रिएट हो रही है डेटाबेस के अंदर। ओके, अगर ये डेटाबेस MongoDB कंपास टूल के अंदर अवेलेबल नहीं है, ओके, जैसे मैं यहाँ पर देखो, यहाँ पर अभी ये टेस्ट है, लोकल है, कॉन्फ़िगरेशन है, कॉलेज है, एडमिन है। और अगर मैं यहाँ पर दे दूँ सिर्फ स्टूडेंट कि स्टूडेंट नाम का डेटा क्रिएट करो, अब वो अवेलेबल भी नहीं है, तो अब होगा क्या, वो ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा और कलेक्शन भी क्रिएट हो जाएगी। ओके, देखो कंट्रोल एस करेंगे, देन उसके बाद कंट्रोल प्लस बैकटिक्स का यूज़ करेंगे कोड को रन करने के लिए। और यहाँ पर मैं नोडमन का यूज़ करूँगा, नोडमन, और हमारी फाइल का नाम है connection app dot J S. Okay, तो जैसे ही ये नोडमन हमारा चालू होगा तो यहाँ पर हमें कंसोल में रिजल्ट भी मिल गया है कि क्या क्या डेटा ऐड हुआ है हमारा। आप देख सकते हो ये पूरा का पूरा यहाँ पर name, roll number, class, active, true. ठीक है, और जिस डेटा को हमने डिफ़ॉल्ट डिफाइन किया था उसकी वैल्यू भी यहाँ पर आप देख सकते हैं खुद ब खुद दे रहा है। ये किसके थ्रू हो रहा है, ये स्कीमा के थ्रू हो रहा है। विदाउट स्कीमा के ये पॉसिबल ही नहीं है। ओके, अब देखते हैं कि MongoDB में क्या अपडेट हुआ है। ओके, तो मैं यहाँ से इसको रिफ्रेश करता हूँ। तो जैसे मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूँगा आप देख सकते हैं कि यहाँ स्टूडेंट नाम का एक डाटा क्रिएट हो चुका है। और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो डिटेल्स नाम की एक कलेक्शन क्रिएट हो चुकी है। मैंने कहा था कि यहाँ पर जो कलेक्शन का नाम देंगे हम वो सिंगुलर फॉर्म में देंगे और mongoose model फंक्शन उसको प्लुरल में, प्लुरल फॉर्मेट में चेंज कर देगा। तो यहाँ पर वही हुआ है, डिटेल को इसने क्या कर दिया, डिटेल्स कर दिया। ओके, अब इसको ओपन करते हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो डेटा है वो भी ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ वैलिडेटर। ओके, क्योंकि विदाउट कोड वैलिडेटर समझ ही नहीं आएगा। मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि स्कीमा का यूज़ करके हम वैलिडेशन भी अप्लाई कर सकते हैं डेटा के ऊपर। कैसे, देखो इसको ऊपर कर देते हैं मॉडल पे ही और चलते हैं वी एस कोड में।
और इस स्कीमा के अंदर हमने डॉक्यूमेंट की जो शेप डिफाइन की है, आप देख सकते हैं यहाँ पर सिर्फ नेम दिया है मैंने, रोल नंबर दिया है, क्लास दिया है, एक्टिव दिया है और डेट। ये तो डिफ़ॉल्ट हो गई, इसको तो मुझे मॉडल के अंदर डिफाइन करने की ज़रूरत ही नहीं है। देखो मैंने यहाँ पर डिफाइन नहीं किया है, यहाँ पर मैंने चार डिफाइन किया है। ओके, तो अब वैलिडेशन से मतलब क्या है? वैलिडेशन से मतलब यह है स्कीमा के अंदर जो डेटा की शेप डिफाइन होगी सिर्फ हम उसी को ऐड कर सकते हैं मॉडल का यूज़ करके। विदाउट स्कीमा और मॉडल के हम क्या करते थे, हम चार भी वैल्यू ऐड कर देते थे डेटाबेस में, पाँच भी कर देते थे, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। जो वैल्यू यहाँ पर डिफाइन की हमने उन्हीं की वैल्यू हम यहाँ पर मॉडल के अंदर डिफाइन कर सकते हैं, वही डेटा हम यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं कि वो हमारे कलेक्शन में ऐड हो। फॉर एग्जांपल जैसे मैं यहाँ पर देखो, यहाँ पर स्कीमा के अंदर name, roll number, class active है। अब मैं यहाँ पर एक एक्स्ट्रा डेटा लेता हूँ, मैं चाहता हूँ कि ये भी ऐड हो जाए। मैं यहाँ पर कहता हूँ कि सेक्शन, ठीक है, सेक्शन को मैंने ऊपर बताया नहीं कि इसका टाइप क्या होना चाहिए, ठीक है। जो यहाँ पर वैलिडेशन है वो सिर्फ चार प्रॉपर्टी पर अप्लाई हो रहा है, name, roll number, class and active. Okay, इन चार प्रॉपर्टी के अलावा हम कोई पांचवी प्रॉपर्टी मॉडल के थ्रू ऐड नहीं कर सकते MongoDB के अंदर। ओके, जैसे मैं यहाँ पर सेक्शन ले रहा हूँ अभी आपको समझाने के लिए, तो यहाँ पर मैं सेक्शन को कह देता हूँ कि सेक्शन होना चाहिए ए। अब चेक करते हैं कि ये सेव होता है कि नहीं होता है। कंट्रोल एस करूँगा तो नोड वन हमारा चालू है। पहले कंसोल में चेक कर लेते हैं कि क्या आउटपुट आया है। तो आप आउटपुट देख सकते हैं, इसको थोड़ा मैं ऊपर कर देता हूँ ऐसे। तो देखो name, roll number, class, active true और जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो भी MongoDB में ऐड हो गया। लेकिन यहाँ पर सेक्शन ए नहीं आया, सेक्शन ए यहाँ पर ऐड नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वैलिडेशन अप्लाई हो रहा है कि आप सिर्फ नाम, रोल नंबर, क्लास और एक्टिव और या फिर जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है उसी को आप MongoDB के अंदर ऐड कर सकते हो। अब चेक करते हैं MongoDB के अंदर। मैं इसको यहाँ से रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं name, roll number, class, active और सेक्शन यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, स्कीमा के थ्रू यहाँ पर वैलिडेशन अप्लाई हो रहा है। और मॉडल क्या करता है, मॉडल कलेक्शन को क्रिएट करने के लिए स्कीमा का यूज़ करता है और डेटा की वैल्यू को भी डिफाइन करने के लिए मॉडल स्कीमा का यूज़ करता है। ये हम कह सकते हैं कि मॉडल स्कीमा का यूज़ करके MongoDB में डेटा को ऐड करता है, क्रिएट करता है, अपडेट करता है और डिलीट भी करता है। ये चारों ऑपरेशन हम नेक्स्ट वीडियोज़ में देखने वाले हैं। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हमने कनेक्शन किया है, किस तरीके से हमने स्कीमा को डिफाइन किया है और स्कीमा का वर्क क्या है और मॉडल का यूज़ कैसे होता है। ओके, mongoose के अंदर ये तीनों वीडियो के अंदर एक पूरा कोड था, आप तीनों वीडियो को देखें कंप्लीट, उसके बाद आपको कंप्लीट समझ में आ जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे एंड सब्सक्राइब कर दे। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।